ये समय है दिसंबर के लास्ट का ऑलमोस्ट, और हम इनकम रिपोर्ट बना रहे हैं एक जनवरी दो हज़ार बाईस से हमारा पूरा इकतीस दिसंबर अभी आया नहीं है, तो आगे के आने वाले जो दिन हैं उसमें मैं अज्यूम करके कि जो मेरे शुरू के इनकम थी उसको जोड़ जाड़ के मैं बताऊंगा कि पूरे दिसंबर में हम कितनी अर्निंग किए हैं। भारत सरकार को और यूके की गवर्नमेंट को हमने टैक्स दिया है, तो हम डरें किस बात का। तो जो अमाउंट हम आपको दिखा रहे हैं ना, ये टैक्सेबल अमाउंट जो हमने भारत सरकार को दिखाया है वो है। जब आप ये डेटा देखेंगे तो आपको रियलाइज होगा कि साहब ये जो स्टार्टअप वाले हैं ना, जो फंडिंग के पीछे भागते रहते हैं कि ये फंडिंग वो फंडिंग फलाना फंडिंग हमें चाहिए, हमने कोई फंडिंग नहीं ली साहब। blogging यूट्यूब एक ऐसी चीज है कि बिना फंडिंग के आप एक पूरा का पूरा स्टार्टअप बना सकते हैं। इसी फाइनेंशियल ईयर में हमने एक ऑडी ली है, हाँ जी, blogging के पैसों से हमने ऑडी ली है और यूके में घर लिया है तीन करोड़ समथिंग का। ये कैसे आया है? blogging के पैसों से आया है। और ये जो पैसा आया यूट्यूब तो मेरा जो अर्निंग हुई है एक्चुअली सिर्फ इसी साल हुई है। ये जो पूरा पुराना पैसा मेरी पैसिव इनकम हो रही है सिर्फ और सिर्फ blogging की वजह से हो रही है। ये जो पैसिव इनकम है, मुझे जिंदगी में काम करने की कोई आवश्यकता नहीं है। blogging, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और भी जो अलग अलग सोर्सेज हैं, जो blogging के सोर्सेज हैं, इस साल हमारी टोटल अर्निंग हुई है करीब करीब। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और धमाकेदार वीडियो में। और आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि ये आपको blogging की पोटेंशियल भी समझाएगा और blogging का फ्यूचर भी बताएगा। ठीक है, अगर आप मुझे नहीं जानते तो मैं हूं pavan agrawal और मैंने नौ साल as a software engineer T C S में काम किया है। बहुत सारे लोगों की ड्रीम कंपनी होती है, उसको छोड़कर यू एस में भी मैं रहा हूं। टी सी एस ने मुझे दो साल यू एस भेजा है। मेरा भाई इस समय टी सी एस यू के में ही है, पिछले ऑलमोस्ट दस सालों से है। मेरी वाइफ जिन्होंने पी एच डी करी है, she is doctor Rachna Nagal, पढ़ी लिखी हैं, सब कुछ है, प्रोफेसर रही हैं एमिटी यूनिवर्सिटी में ग्यारह बारह सालों तक, उन्होंने भी जॉब छोड़ दी है। ठीक है, भाई अभी जॉब कर रहा है, मैंने और मेरी वाइफ ने जॉब छोड़ दी है। तो ये थोड़ा सा दर्शाएगा आपको कि साहब blogging की पोटेंशियल है। भाई मैंने अगर जॉब छोड़ी है और मैंने अपनी वाइफ की भी जॉब छुड़वा दी है तो कुछ ना कुछ तो होगा। और ये वीडियो जब आगे बढ़ेगा तो आपका हो सकता है दिमाग हिल जाए, ठीक है, और हो सकता है आपको बहुत इंस्पिरेशन भी मिले। तो दिल थाम के बैठिए, दिल दहलाने वाले और धरती हिलाने वाले इस खुलासे में आपका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ सवाल पूछूंगा जिसका आंसर मुझे कमेंट में चाहिए। ठीक है, ये कमेंट है ना, आप और एज अ स्क्रीनशॉट लेके रख लो। हो सकता है चार पांच साल बाद आप मेरे साथ वीडियो बना रहे हो और आप दिखाओ कि देखो ये मैंने कमेंट किया था, कि साहब आज की तारीख में आप कितना अर्न कर रहे हैं। माशाअल्लाह अगर शून्य भी कर रहे हैं तो लिखें, क्योंकि हो सकता है पाँच साल बाद आप वो दिखाएं कि देखो मैंने डाला था शून्य है और अब इस शून्य में बहुत सारे शून्य और एक लग चुका है। ठीक है, तो ये प्लीज कमेंट करें कि आज की तारीख में आप कितने रुपए कमा रहे हैं, नंबर एक। और आज से पांच साल बाद, ठीक है, पहला कमेंट तो हो गया कि कितने कमा रहे हैं, और लिखना है कि पांच साल बाद आप कितने पैसे कमाना चाहते हैं। ठीक है, ये रफ आइडिया है, ऐसा कुछ नहीं सोचना कि कुछ भी मन से मत डाल देना, मतलब अमाउंट ऐसा डालना कि जिससे आपका जीवन यापन हो जाए और आप खुश रहें, क्योंकि बहुत ज्यादा पैसे कमाने से क्या आप खुश हो सकते हैं, ऐसा नहीं है। तो एक रीजनेबल अमाउंट डालना कि जिसको डालने से आप खुश हो सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो अगर आप पांच साल बाद देखोगे तो आप देखोगे कि आप पांच साल पहले क्या सोचते थे और पांच साल बाद आप कहां पर आ गए। ये समय है दिसंबर के लास्ट का ऑलमोस्ट, और हम इनकम रिपोर्ट बना रहे हैं एक जनवरी दो हज़ार बाईस से हमारा पूरा इकतीस दिसंबर अभी आया नहीं है, तो आगे के आने वाले जो दिन हैं उसमें मैं अज्यूम करके कि जो मेरे शुरू के इनकम थी उसको जोड़ जाड़ के मैं बताऊंगा कि पूरे दिसंबर में हम कितनी अर्निंग किए हैं। कुछ लोग बोलेंगे कि साहब आप ये अर्निंग दिखा रहे हो, वीडियो पर दिखा रहे हो, जिसको आप पीछे नहीं ले सकते, तो क्या आपको डर नहीं लग रहा है इनकम टैक्स का? तो भाई डर क्यों लगेगा, क्योंकि ये सारे पैसे मेरे खाते में हैं, भारत सरकार को और यू के की गवर्नमेंट को हमने टैक्स दिया है, तो हम डरें किस बात का। तो जो अमाउंट हम आपको दिखा रहे हैं ना, ये टैक्सेबल अमाउंट जो हमने भारत सरकार को दिखाया है वो है जिससे हमें कुछ डर नहीं है। अच्छा, फिर कुछ लोग बोलेंगे कि साहब हम ब्लैक क्यों नहीं करते? ब्लैक हम इस वजह से नहीं करते, दो रीजन है उसके। पहला, पीस ऑफ माइंड, हम आसानी से हम हम किसी टेंशन से नहीं जीना चाहते कि कभी कुछ हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए। पीस ऑफ माइंड, टैक्स दो, चिल रहो। सेकेंडली, हमें बहुत पहले समझ में आ गया कि अगर आपके बैंक अकाउंट में पैसे हैं तो आपके पास पैसिव इनकम का भी भंडारा हो जाएगा। ठीक है, तो आज का ये जो वीडियो है ये दो पार्ट में डिवाइडेड है कि पूरे इस फाइनेंशियल ईयर में हमारी एक्टिव इनकम कितनी हुई और हमारी पैसिव इनकम कितनी हुई। और अगर हम टैक्स नहीं देते, ठीक है, जो हमने पास्ट में पैसे कमाए हैं, शायद हमारी ये पैसिव इनकम नहीं बन पाती। वीडियो शुरू करने के पहले एक मैं डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि ये जो पूरी अर्निंग है ये हमारी फैमिली की अर्निंग है, क्योंकि हम सब मिल के काम करते हैं, मैं कुछ अलग काम नहीं करता हूं, हम सब मिल के करते हैं। जब मैंने जॉब छोड़ी थी एक बहुत बड़ा रिस्क था, क्योंकि उस समय आ, मेरी शादी हो चुकी थी, मेरी वाइफ थी, मेरी छोटी बेटी भी थी, मेरे बेटी जो बड़ी वाली बेटी थी उस समय छोटी थी, तो बहुत भारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। उस समय लोग सेटल करने का सोच रहे होते हैं और मैंने एक नई ज़िंदगी में पैर रखा सन दो हज़ार चौदह। आज तो फिर भी आप लोग सुनते होंगे यूट्यूब blogging, उस समय कोई नहीं जानता था, कोई समझ ही नहीं पाता था कि भाई साहब ये पागल आदमी कर क्या रहा है। तो उस समय हमने सारी कैलकुलेटेड रिस्क ली थी कि मैंने कहा मैं जॉब छोड़ूंगा और मेरा भाई जॉब करेगा जो अभी भी कर रहा है, तो जिससे क्या होगा कि हम बैलेंस्ड आउट रहे, मैं फ्रस्ट्रेशन में ना रहूं कि साहब पैसे कमा ही नहीं पा रहे हैं, ये नहीं। अच्छा, जब मैंने जॉब छोड़ी थी, मैं जॉब से ज़्यादा पैसे कमाने लग गया था। पर हमेशा हम सेफर हैंड रख के चले, हम हम बहुत ज़्यादा रिस्क ले लेने वाले लोगों में से नहीं हैं। बिना रिस्क लिए, बहुत कम रिस्क लिए आज हम इस सिचुएशन पे हैं। सेकेंडली, जब आप ये डेटा देखेंगे तो आपको रियलाइज होगा कि साहब ये जो स्टार्टअप वाले हैं ना, जो फंडिंग के पीछे भागते रहते हैं कि ये फंडिंग वो फंडिंग फलाना फंडिंग हमें चाहिए, हमने कोई फंडिंग नहीं ली साहब। blogging यूट्यूब एक ऐसी चीज़ है कि बिना फंडिंग के आप एक पूरा का पूरा स्टार्टअप बना सकते हैं, जो कि मैं आगे बताऊंगा कि मैं बनाने वाला हूं, ठीक है। और हमें किसी फंडिंग की कोई जरूरत नहीं है। इस स्टार्टअप वाले फंडिंग फंडिंग के लिए रोते रहेंगे, लॉसेज में है, नुकसान में है। मतलब आपको दिख रहा होगा बाईजूस इतनी बड़ी कंपनी है, अनअकैडमी इतनी बड़ी कंपनी है, पर आपको पीछे नहीं पता है कि खून बह रहा है उन कंपनियों से, ठीक है। पैसा बहा बहा के वो कंपनियां चला रहे हैं, जबकि blogging और यूट्यूब में ऐसा नहीं है। अगर आपका काम चल जाता है, काम चलेगा, अगर आप मेहनत करोगे, आप ईमानदारी से बताओ भाई साहब, अगर आपने Blog बनाया है ईमानदारी से बताओ कितने आर्टिकल लिखे हैं अभी तक, ठीक है। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कहते हैं कि सर मैं पांच साल से काम कर रहा हूं। मैं पूछता हूं पांच साल में कितने आर्टिकल लिखे गए? पांच। कहते हैं पांच साल वेस्ट हो गए साहब, पांच साल लानत है आपको, ठीक है ना। अगर आप ऐसी बातें करते हैं तो लानत है। मेहनत करिए, जिस चीज में मेहनत करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आई ए एस का एग्जाम देंगे, सफल हुए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप आई ए एस के टीचर बनकर उससे ज्यादा पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत, अगर आप पॉजिटिव माइंडसेट से जाएंगे, मेहनत करेंगे तो हर चीज आपको अच्छी मिलने वाली है। तो अब आप फैमिली की मैं बात करी थी, तो फैमिली में कौन कौन काम कर रहा है? मी, हमारी टीम के अलावा मैं बता रहा हूं, टीम भी हमारी फैमिली है, पर अगर हम अपने घर वाले लोगों की बात करें, मी, my wife, मेरा भाई और उसकी वाइफ, हम चार लोग मिलकर काम कर रहे हैं। एंड एक चीज मैं आपको बता दूं, इस बताना जरूरी है कि ये यूट्यूब चालू करने के पहले आ, मैं अपनी वाइफ के साथ, फैमिली के साथ यू के शिफ्ट होना चाहता था। और उसका रीज़न ये था कि मेरी वाइफ जो कि डॉक्टर हैं, पी एच डी करी है, उसके बाद उन्हें पोस्ट डॉक करना था किसी एडवांस्ड कंट्री से। और हमने, क्योंकि मेरा भाई यू के में था, तो हमने कहा चलो यू के शिफ्ट होते हैं, तो हम वहाँ शिफ्ट होने का सोच रहे थे। फिर लॉकडाउन होगा, फिर यूट्यूब चालू हो गया। अब यूट्यूब में इतनी ग्रोथ हो रही है कि मेरी वाइफ ने कहा कि चलो पोस्ट डॉक अभी मैं नहीं करती हूँ, वो तो कभी भी हम कर सकते हैं, अभी वो she will help me in my YouTube career. And since मुझे अब नेटवर्किंग बनानी है तो मुझे, और सारा हमारा कंटेंट इंडिया से रिलेटेड है, तो मुझे इंडिया में रहना पड़ेगा। ये आपको आगे पता चलेगा कि क्यों मैं इसके संदर्भ में ये बता रहा हूँ। अब मैं बताता हूँ कि साहब हमारे पास कितनी कंपनियां हैं, ठीक है, कंपनियां हैं, सही सुना आपने, प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं। हमारे पास दो प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं। पहली है ए के ऑनलाइन प्राइवेट लिमिटेड, ये इंडिया में रजिस्टर्ड है। ए के मतलब कि कई लोग सोचते होंगे कि यार ये ए के क्या है, अगर आपने पहले हमारी कंपनी का नाम सुना होगा तो A is Azad, my father's name, and K is Kamini. हमने शुरुआत अपने माता पिता से करी है। जब मैंने काम की शुरुआत करी थी, ये दोनों ईश्वर के पास पहुंच गए थे और मुझे लगता है कि मेरे ईश्वर मेरे माता पिता ही हैं। तो मैंने ओम श्री गणेशाय नहीं बोला, मैंने ओम श्री ए के बोला, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे माता पिता का आशीर्वाद है जिसकी वजह से मैं आज हूँ। और ये सबक आप लोगों के भी लिए है कि अगर आप अपने माता पिता की सेवा करेंगे उनसे प्रेम से और अच्छे से बात करेंगे तो सब कुछ आपकी लाइफ में अच्छा अच्छा ही होगा। हमने अपने काम की शुरुआत उनके नाम से करी थी, ए के आजाद कंपनी, ए के ऑनलाइन। सेकेंड जो हमारी कंपनी है, again that is private limited company और यू के में रजिस्टर्ड है, उसका नाम है ए जी आर पी, अंकिता गगन रचना पवन, है ना। कई लोग सोचते हैं ए जी आर पी कैसा कॉम्प्लिकेटेड सा नाम, हम लोग कुछ ज़्यादा सोचते साचते नहीं, काम करते ए जी आर पी। जैसे अब हमने नाम चालू किया ना ये channel learn and earn with Pavan Agrawal, बिना सोचे समझे, ठीक है। कई लोग कहते हैं क्या घटिया नाम है, बिल्कुल चीप नाम रखा हुआ है, अरे जा, ठीक है। और दीपावली क्या नाम है, कोई नाम नहीं है, ठीक है। सर्च भी करो तो दीपावली त्योहार पहले आता है। ज़्यादा सोचते साचते नहीं, काम करते हैं सीधे। तो इस तरीके से दो हमारी ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं। अब प्राइवेट लिमिटेड जब कंपनियां होती हैं तो हम हम पैसा डाइवर्सिफाई करते हैं। जैसे हमारा पूरा वाइट का पैसा है तो हम पैसा डाइवर्सिफाई करते हैं। ये मैं पैसा अभी इसलिए बता रहा हूं जो फ्यूचर में हमने कमाया, क्योंकि इसी पैसे से हमारी अभी की पैसिव इनकम आने वाली है, ठीक है। हमारे पास जो पैन कार्ड है वो कितने हैं, इंडिया में सात पैन कार्ड हैं। pavan agrawal, रचना अग्रवाल, गगन अग्रवाल, अंकिता अग्रवाल, चार ये, Pawan Agarwal H U F, Gagan Agarwal H U F. क्या आपने एच यू एफ पहले सुन रखा है या नहीं सुन रखा है? हम बनिए, हमें पता है कि लीगली टैक्स कैसे बचाना है। छह पैन कार्ड ये हो गए। कमेंट में बताना आपने एच यू एफ सुन रखा है कि नहीं सुन रखा है। सातवां जो हमारा कंपनी का पैन कार्ड है, A K online private limited company, ठीक है। तो सात हमारे पास इंडिया में पैन कार्ड हो गए, तीन हमारे पास यू के में। यू के में उनको पैन कार्ड नहीं कहते हैं, जानने की आपको आवश्यकता भी नहीं है, पर तीन है। कौन है? गगन अग्रवाल, अंकिता अग्रवाल और ए जी आर पी, ठीक है। तो ये जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, तीन पैन कार्ड हमारे पास वहां पे हो गए। तो पूरे हमारे पास इस समय दस पैन कार्ड है जिसमें हमारा पूरा पैसा डिवाइडेड रहता है। अब जो हमने पास्ट में पैसा कमाया था, अब मुझे एक्चुअली एक डॉक्यूमेंट लेना पड़ेगा बताने के लिए, क्योंकि इतना ज्यादा डेटा है कि अगर मैं pavan agrawal पर्सनल की बात करूं कि मेरा पैसा अभी पहले कमाया हुआ कहां पर है, क्योंकि इसी से मेरी पैसिव इनकम आने वाली है। मैंने एफ डीज में इन्वेस्ट किया है, स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया है, गोल्ड में इन्वेस्ट किया है और प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया है, ठीक है। मेरा जो सारा इन्वेस्टमेंट है इंडिया में है, ठीक है। और ई पी एफ में मेरा इन्वेस्टमेंट, ई पी एफ एक्चुअली जब मैं जॉब करता था तो मेरा ई पी एफ था, मैंने अभी तक एक्चुअली निकाला ही नहीं है ई पी एफ, तो वो पैसा मुझे पता ही नहीं है कितना है, ठीक है। थोड़ा सा मैं आलसी व्यक्ति हूँ, अगर आप लोगों को पता है कि इस आलस की वजह से भी सारी चीज़ें हुई थी। तो ई पी एफ का पैसा है और मैंने पी पी एफ भी कर रखा है। ई पी एफ अगर आप कंपनी में काम करते हो तो आपका खुलवाती है, इसको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड कहते हैं। अगर आप पर्सनली जाओ तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड कहते हो, तो पी पी एफ, ठीक है। तो मेरा इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ है, F D, stocks, gold, property, E P F, P P F। ये pavan agrawal के पैन कार्ड पे इन्वेस्टमेंट हो गया। रचना का इन्वेस्टमेंट क्या हो गया, अगेन ई पी एफ, क्योंकि वो जॉब करती थी, उन्होंने अब निकाल लिया है तो वो नहीं है, वो सारा एफ डी, स्टॉक्स और पी पी एफ में है। ये रचना का इन्वेस्टमेंट है। उसका गगन का कहाँ इन्वेस्टमेंट है, गगन का इंडिया की अगर बात करें तो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, क्योंकि वो जॉब कर रहा है, सुपर एनुएशन फंड वगैरह भी रहता है, कुछ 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 और फंड्स भी हैं उनके, ठीक है। एफ डी, स्टॉक्स, पी पी एफ और उनका एन आर आई अकाउंट भी है, जो यू एस यू के के कुछ पैसे हैं वो इंडिया भेजता है, तो एन आर आई अकाउंट में भी उसके पैसे हैं। गगन का इन्वेस्टमेंट है। रचना अंकिता का कहाँ इन्वेस्टमेंट है, अंकिता का ई पी एफ कुछ भी नहीं है क्योंकि उसने जॉब करी नहीं, एफ डीज में है, स्टॉक्स और पी पी एफ, ये अंकिता का इन्वेस्टमेंट है।
pavan agrawal H U F का इन्वेस्टमेंट कहाँ है? अगर एच यू एफ क्लैरिटी नहीं है आपको, इसके बारे में वीडियो चाहिए तो आप प्लीज कमेंट करके बताएं हमें। pavan agrawal H U F का कहाँ का इन्वेस्टमेंट है? F D stocks post office, ठीक है, ये हमारे इन्वेस्टमेंट है। गगन अग्रवाल एच यू एफ का कहाँ है? एफ डी स्टॉक्स, और गगन का पोस्ट ऑफिस में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, ठीक है। आ, ये गगन अग्रवाल एच यू एफ की मैंने बात करी। अब जो हमारा कंपनी का इन्वेस्टमेंट कहाँ है? कंपनी का इन्वेस्टमेंट कुछ भी नहीं है। कंपनी हम बेसिकली जो हमारे एक्सपेंसेस दिखाने के लिए खुलवाते हैं, प्लस लीगल की वजह से हमने खुलवाई थी कि आ, बीच में हमारे ऊपर एक केस वगैरह हो गया था, तो वो सब सेटल करने के लिए हमें प्राइवेट लिमिटेड कंपनी वगैरह खुलवानी पड़ती है, तो उसकी वजह से कंपनी में एज सच कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, ठीक है। तो कंपनी पैन कार्ड आप मान के चलिए कि वो खर्चे के लिए जो पैसा भी है उसमें चार पांच लाख रुपए जो होंगे सब एक्सपेंसेस एक्सपेंसेस दिखाने के लिए, ठीक है। एंड अगेन अब मैं भूल गया, अंजनी, अंजनी का कोई, जो मेरी बड़ी डॉटर है उसका कोई पैन कार्ड नहीं है, वो शायद मेरी वाइफ या मेरे ऊपर ही चढ़े। सुकन्या समृद्धि योजना का अकाउंट है उसका, तो वो भी अच्छा बथेरा खा रहा है, इन्वेस्ट बथेरा इन्वेस्टमेंट अभी तक हो चुका है, ठीक है। ये हमारा हो गया टोटल इन्वेस्टमेंट। अगर हम अपने एसेट्स की बात करें, मेरे पास क्या है, मैं अभी मेरे पास कार के फॉर्म में एक एम जी हेक्टर है जो ना के बराबर चलती है, ठीक है। और मेरे पास मैक्सिमम फ़ोन एक लाख रुपए का है, जो अगेन मैंने रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ किया है। पर्सनली ये फ़ोन मैं यूज़ करता हूँ, ये सस्ता फ़ोन है, आ, मुझे कोई ज़्यादा शौक नहीं है फ़ोन वगैरह का। और मैं अभी रेंटेड घर में रहता हूँ, ठीक है। अभी ये जो आप देख रहे हैं ये रेंटेड घर है जिसका रेंट मैं फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ देता हूँ। अगेन आप कई बार सोच रहे होंगे कि साहब रेंट में क्यों रहता हूँ, उसके रीजंस हैं क्योंकि हम अग्रवाल्स हैं, we know कि हमें कहाँ मैक्सिमम पैसा वगैरह देखना पड़े, बचाना पड़े, ये सारी चीज़ें। प्लस क्या है, मैंने जैसे बोला था हमें यू के शिफ्ट होना था, तो अब हमारे पास एसेट्स में क्या है, इसी फाइनेंशियल ईयर में हमने एक ऑडी ली है, हाँ जी blogging के पैसों से हमने ऑडी ली है, और यू के में घर लिया है तीन करोड़ समथिंग का। ये कैसे आया है? blogging के पैसों से आया है। क्या आया है? ऑडी और घर, ठीक है। तो ये बड़ा इन्वेस्टमेंट है हमारा बेसिकली यू के में। और रीज़न मैंने आपको समझा दिया था कि हम मेंटली प्रिपेयर हो गए थे कि हमें पहले यू के में घर लेना, इंडिया में हम बाद में करेंगे। अब हम अगर यू के के पैन कार्ड की बात करें कि गगन के पास कितना है, अंकिता के पास कितना है और कंपनी में कितना है, तो आप मान के चलिए कि ऑलमोस्ट कुछ नहीं है वहां पर, क्योंकि सारा का सारा पैसा हमने घर में लगा दिया था, कार में लगा दिया था। वहां पर जितना पैसा आता है हम सारा एक्सपेंसेस में कर देते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए अभी हमने यही किया है क्योंकि वहां पर हमने घर ले लिया था तो हमारा सारा पैसा भी वहां पर चला गया। तो ये जो मेरी पूरी लाइफ चेंज हुई है इसका पूरा क्रेडिट जाता है Blog को। तो अगर आपने Blog नहीं बनाया है तो भाई साहब आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि आप Blog बनाएं। अगर आपने इवेंट Blog वाला मेरा केस देखा होगा कि तो मैं blogging वाला अगर वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे आपको मिल जाएगा कि वो फेल होने के बाद भी कैसे वो पचास साठ हजार का डोमेन हो गया है। तो प्लीज blogging blog स्टार्ट करें और उसमें टाइम दें। और आप Blog स्टार्ट करते हैं तो मैं बोलूंगा कि प्लीज फ्री ब्लॉगर पर भी कर सकते हैं, और मैं बट बोलूंगा कि आप प्लीज वर्डप्रेस पे जाएं। अगर आप वर्डप्रेस पे जाना चाहते हैं तो मैं आपको होस्टिंगर रिकमेंड करूंगा। होस्टिंगर क्यों मैं रिकमेंड करता हूं, क्योंकि मैं Blog रिव्यू सीरीज चलाता हूं, यहां पर जितने नए ब्लॉगर आते हैं हर व्यक्ति होस्टिंगर यूज करता है और उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफी अफोर्डेबल होस्टिंग है। और अगर आप मेरा अफिलिएट लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया है प्लस मेरा कूपन कोड यूज करेंगे, जिससे आपको बेहतरीन डिस्काउंट मिलने वाला है, आपकी होस्टिंग और ज्यादा सस्ती हो जाएगी। प्लस अगर आप आप हमारी अफिलिएट लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन में दी है उसका यूज करके हमसे होस्टिंग लेते हैं तो हमें इनवॉइस जरूर ईमेल करें, हम बहुत सारी गुडीज आपको देने वाले हैं। प्लस हमने एक स्पेशल टेलीग्राम चैनल बनाया है, तो अगर आप हमसे होस्टिंग लेते हैं तो हम उस टेलीग्राम चैनल पर आपको ऐड करेंगे। ये हमने ब्लैक फ्राइडे के लिए बनाया था, बट अब कुछ टाइम के लिए दिसंबर के लिए हम उसको एक्सटेंड कर रहे हैं। तो अगर आप हमसे होस्टिंग लेते हैं तो हमें इनवॉइस जरूर ईमेल करें, हम उस टेलीग्राम चैनल में आपको ऐड करेंगे। वहां पर बहुत सारी blogging रिलेटेड हम अपडेट्स देते रहते हैं। अच्छा, मैं एक चीज़ बता दूं कि हम जितना भी अर्निंग करते हैं वो सारा जाता पहले यू के ही है, ठीक है, और यू के से डिवाइड होके आता है। जिसे मैंने बताया था ना, इतने सारे पैन कार्ड्स हैं हमारे, तो टैक्स हमारे कैसे मिनिमम हो, तो एक अम्ब्रेला हमने बना लिया है कि यू के की कंपनी में पहले सारा पैसा जाता है, वहां से फिर डिवाइड होके हमारे जितने पैन कार्ड्स हैं उसमें पूरा पैसा यहाँ पर आ जाएगा टैक्स बचाने के पर्पज से। अब ये जो पैसिव इनकम हमारी हो रही है, मतलब ये जितना मैंने इन्वेस्टमेंट बताया था उसमें आप मान के चलिए कि मेरा करीब करीब चालीस लाख रुपए साल का पैसिव इनकम हो रही है, जो मैंने इन्वेस्टमेंट बताया था। इसमें मैं गोल्ड के रिटर्न्स नहीं बता रहा हूं, स्टॉक्स के रिटर्न बताना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है। तो इतना तो आता ही आता है, forty lakh rupees a year आता ही आता है। तो अभी जो इसे पता चल रही है अपने blogging की, अच्छा, और ये जो पैसा आया यूट्यूब, तो मेरा जो अर्निंग हुई है एक्चुअली सिर्फ इसी साल हुई है। ये जो पूरा पुराना पैसा मेरी पैसिव इनकम हो रही है सिर्फ और सिर्फ blogging की वजह से हो रही है। चालीस लाख रुपए में शायद ये जो पैसिव इनकम है, मुझे जिंदगी में काम करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये आपको बता रहा है blogging की पोटेंशियल क्या है, blogging का फ्यूचर मैं आपको आगे बताने वाला हूं। अच्छा, अब एक्टिव इनकम की हम बात करें तो एक्टिव इनकम में क्या होता है, आप एक ब्लॉग से इक्कीस तरीके से पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। वीडियो पूरा मैं बता चुका हूं कि किस तरीके से इक्कीस तरीके से पैसे कमा सकते हैं, आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज प्लीज आप देखें उसको कि कौन कौन से तरीके हैं। वो तरीकों में से बहुत सारे तरीके से हम आ, कमाते हैं और हमने पूरा इकोसिस्टम बना लिया है, यूट्यूब, इंस्टाग्राम। हम देखो, अगर आप मेरे पुराने फैमिली मेंबर्स हैं तो आपको पता होगा कि मैं हमेशा बोलता हूँ इकोसिस्टम बनाओ। तो हमारा जो इकोसिस्टम बन चुका है, blogging, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और भी जो अलग अलग सोर्सेज हैं, जो blogging के सोर्सेज हैं, इस साल हमारी टोटल अर्निंग हुई है करीब करीब one point two C R, ठीक है। इतनी हमारी अर्निंग हुई है हमारे पूरे इकोसिस्टम से एक्टिव जो हमारी इनकम हुई है। अगेन ये पूरा का पूरा जो पैसा जाएगा इसमें फिर हमारा खर्चा भी आएगा, one point two C R net income हमारी आई है, इसमें एक्सपेंसेस जो होंगे वो बाद में हम जोड़ेंगे, अभी जब फाइनेंशियल ईयर खत्म होता है वो सारी चीज़ें जुड़ती हैं। प्लस फिर जो पैसा आएगा वो हमारा क्या है कि फिर हम इन्वेस्टमेंट कर देंगे, फिर हमारे पैसिव इनकम में जुड़ेगा। अच्छा, जो पैसिव इनकम हमारी फोर्टी लाख हो रही है वो चालीस लाख हम इतना खर्च ही नहीं कर पाते हैं, तो अगेन वो जुड़ता जा रहा है, ठीक है। तो एवरी ईयर हमारी पैसिव इनकम जो पुराना हमारा बेसिकली इन्वेस्टमेंट था उससे बढ़ता जा रहा था, प्लस अभी ये जो हमारा पैसा आया हम अगेन डंप इन कर देंगे इन्वेस्टमेंट में, तो हमारी पैसिव इनकम इंक्रीज होती रहेगी। अभी आपको एक ग्राफ दिख रहा होगा इस फाइनेंशियल ईयर का एक्टिव इनकम के पर्सपेक्टिव से कि इस हिसाब से हमारी अर्निंग हुई है। आप मोटा माटी अंदाजा निकाल दें कि जनवरी से लेके दिसंबर के बीच में। अच्छा, एक महीने में मैक्सिमम मेरी आज तक पूरी लाइफ में ऑनलाइन अर्निंग कितनी हुई है, तो that was twenty two lakhs. I think वो जनवरी दो हज़ार अठारह में हुई थी। बाईस लाख पर मंथ से ऊपर हम आज तक कभी नहीं पहुंचे हैं। और अगर ईयर की बात करें तो क्या ये ईयर हमारे लिए बेहतर, सबसे बेहतर दो हज़ार चौदह से अगर हम चालू करें तो क्या हमारे लिए सबसे बेहतरीन ईयर रहा है अर्निंग के पर्सपेक्टिव में? तो अगर हम एक्टिव इनकम की बात करें तो नो, एक्टिव इनकम में अभी भी हम पीछे हैं, पर अगर एक्टिव और पैसिव इनकम दोनों मिला दोगे तो यस, हम अभी ये हमारा बेस्ट ईयर है। और एक्टिव और पैसिव आप मिलाते जाओगे तो धीरे धीरे बढ़ने ही वाला है, ठीक है। क्योंकि अगर आप हमारे हमें हमारी लाइफस्टाइल देख रहे होगे कि अभी भी मेरे पास कोई आईफोन वगैरह नहीं, मेरे को लोग बोलते हैं कि लाइफ में मैं जब फ़ोन कॉल वगैरह लेता हूँ तो एक दो कॉमेंट आए थे कि यार फ़ोन तो अपग्रेड कर ले। भाई मेरे को शौक ही नहीं है, मैं ज़बरदस्ती क्यों पैसे खर्च करूँ, ठीक है। शौक होता है तो हम पैसे खर्च करते हैं। जैसे कार मैंने ले ली, मैंने इक्कीस लाख रुपए ले लिए थे। अच्छा, कार भी जब ली थी मैंने तो क्या हुआ था कि जो पूरी पैसिव इनकम हमारी आई थी इक्कीस लाख, उस समय पूरा को पूरा उठा के हमने कार ले ली थी। हमने एक रुपए भी ऐसा नया पैसा नहीं खर्च किया था उसके बारे में। तो कर सकते हैं जब हमारा मन करता है हम कर लेते हैं, बट पॉइंट है कि मुझे लगता है कि यार अभी नहीं चाहिए, हो सकता है काम में फ्यूचर में मुझे आईफोन की आवश्यकता पड़े पड़े तो मैं लूँ। अच्छा, ये जो लैपटॉप भी अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, ये लैपटॉप पच्चीस हज़ार रुपये का है, ठीक है। तो इस पच्चीस हज़ार रुपये के लैपटॉप में मेरा पूरा काम हो रहा है, मैं क्यों महंगा लैपटॉप लूँ, ठीक है। मुझे तो समझ में ही नहीं आती कि महंगा लैपटॉप में लेके करूंगा क्या, ठीक है। करने के लिए हम देखो पूरी की पूरी हमने फॉरेन ट्रिप्स वगैरह हम बहुत सारी करते रहते हैं, जहां पर हमें लगता है कि हम जाएं। अभी तो कोविड की वजह से हम नहीं कर पा रहे हैं, अदरवाइज क्या है, जैसे मेरा भाई यू के में तो हम चले जाते हैं। पहले यूट्यूब नहीं था तो हम घूमते बहुत थे, यूट्यूब की वजह से बहुत लाइबिलिटीज आ गई थी। हम यू के गए, वहां पर मैं डेढ़ महीने रहा और चार सौ जी बी का हमने पूरा डेटा रिकॉर्ड किया। और मैंने यही सोचा था कि बनिया बुद्धि लगती है कि घूम रहे हैं पूरा रिकॉर्ड कर ले, हो सकता है इसका यूट्यूब बना ले, पर वो कभी हुआ ही नहीं है ना, इतने बिजी रहते हैं, इतना वो दोबारा वो वीडियो भी नहीं देखे, पर पूरा चार सौ जी बी का हमारे पास डेटा है यू के के। हम अच्छा, यू के में हम ऐसा नहीं कि लंदन वंडन घूम रहे थे ये सब, ये तो हम पहले ही घूम चुके थे। यू के के गांव वगैरह गए, वहां की गायें देखी, वहां की बतख देखी, वहां चले वाले, मतलब बहुत मजा आया, ट्रैकिंग वगैरह करी। तो वो सारा चार सौ जी बी का डेटा है पड़ा हुआ है यू के और स्कॉटलैंड का। यूरोप वगैरह जब हम पहले जाते थे तब तो मैं वीडियो ही रिकॉर्ड नहीं करता था, तब मुझे कभी उम्मीद ही नहीं थी कि ये सब चीज़ें मुझे दिखानी होंगी, तो वो तो है ही नहीं। पर इतना सारा डेटा पहले हम घूमते थे, अभी नहीं घूम पा रहे हैं। हो सकता है जब ये सारी रिस्ट्रिक्शंस वगैरह कंप्लीटली खत्म हो जाए फिर हमारा घूमने वाले का कार्यक्रम चालू हो जाए, वहां पर हम पैसे खर्च करने में कोई कंजूसी नहीं करते। अच्छा, अब हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है, हम आगे क्या करने वाले हैं। तो आपने देखा मेन एम है हमारा ब्रांड pavan agrawal को प्रमोट करना, क्योंकि देखो अब क्या हो रहा है, तो blogging का फ्यूचर पहले मैं बता दूं कि अभी क्या है, हम पूरा का पूरा blogging से रिलेटेड स्टार्टअप बनाने वाले। देखो पैसा बहुत है मेरे पास, मैं जब सीए के पास जाता हूं ना तो वो कहता है सर ये फ्रेंचाइजी ले लो, वो फ्रेंचाइजी ले लो, ये कर लो, वो कर लो। सीए को सारा पता है मेरे पास कितने पैसे हैं। तो मैं कहता था नमस्ते दोस्त, मुझे आता ही नहीं, मुझे करना ही नहीं वो सारी चीज़ें, मुझे एक्सपीरियंस किस चीज़ों में, blogging में। तो blogging से रिलेटेड पूरा का पूरा मैं एक स्टार्टअप बना रहा हूं। और ये किस वजह से हो रहा है, अगेन blogging के मेरे एक्सपीरियंस की वजह से हो रहा है। blogging का ये सारा फ्यूचर है, ठीक है। तो बहुत खतरनाक खतरनाक टूल्स वगैरह आने वाले हैं, सब कुछ मेरे स्टार्टअप का पार्ट होगा। रचना मैम थोड़ा सा बीमार पड़ गई तो हम वो वीडियो नहीं बना पा रहे हैं कि कैसे हम एक ब्लॉग से पूरा का पूरा स्टार्टअप फॉर्म करने वाले हैं और हमें फंडिंग की कोई आवश्यकता नहीं है। And that is gonna be only a profitable venture, ठीक है। हमें पता है कि वो सिर्फ प्रॉफिटेबल होने वाला है, क्योंकि देखो हम लोग क्या करते हैं, अगर आप देख रहे होंगे हमारा ये पूरा इकोसिस्टम, हम क्या करा कि पानी क्या होता है, एक टंकी है, आप देखिए आपके पास नेटवर्थ कितनी होती है, एक टंकी है, आपके एक्टिव इनकम हो रही है और एक आपकी खर्चा है, टोंटी है, निकल रहा है, तो और लीक होल्स होते हैं, आपको पता ही नहीं कहां कहां से पैसा निकल रहा है। तो हम क्या है कि we know, we Agarwals know कि ये लीक होल्स बंद कर, कैसे करने हैं, खर्चे कैसे कम करने हैं, ठीक है। तो हमारे खर्चे कम होते हैं, इस वजह से हमारी आपको ये एक्टिव इनकम दिख रही है, ठीक है। हो सकता है हम आईफोन और और सब मर्सिडीज वर्सिडीज यहाँ पर पहले ही से लेने लग जाते तो इतनी नेटवर्थ हमारी दिख नहीं रही होती। तो इसी का हम यूज़ करके पूरा का पूरा एक स्टार्टअप बनाने वाले हैं blogging से रिलेटेड। और सिंस हम खर्चे कम करेंगे तो हमें पता है कि वो सिर्फ प्रॉफिटेबल ही होने वाला है। वो वीडियो फ्यूचर में जरूर आएगा। एंड ब्रांड बिल्ड, मुझे ब्रांड बनानी है, ब्रांड pavan agrawal, क्योंकि एक बार ब्रांड बन गए, देखो blogging में blogging का फ्यूचर मैंने बता दिया कि पूरा स्टार्टअप बनाना है, पर blogging में क्या होता है कि ब्रांड नहीं बन पाता है इतना ईजिली जितना यूट्यूब से बनता है। यूट्यूब में जितना मुझे नेम और फेम मिला उतना blogging, मतलब blogging कुछ नहीं, ठीक है। blogging में हो सब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरे पास आके कहते हैं सर मैं इतना कमा रहा हूँ, ये कमा रहा हूँ। मैं कहता हूँ यार देखते हैं, करते हैं, ठीक है ना। मतलब इतने सारे लोग क्योंकि मेरे पास आने लगे हैं, क्योंकि सिर्फ आप लोगों के सामने ऐसी स्टोरीज लेके आना कि यार जो बहुत पैसा कमा रहा है, मेरा एम नहीं है। मैं कई बार ऐसा भी ले, लड़का लेके आता हूं, आपने देखा होगा कि जिसने चार सौ डॉलर सिर्फ कमाए, टोटल चौबीस हजार रुपए मैं उसके पास लेके आया, क्योंकि मुझे सारे फैसेट्स आपको समझाने की, देखो ये भी होता है, ये भी होता है, ऐसा भी होता है, ठीक है। तो blogging में क्या है ना कि एज सच इतनी रिस्पेक्ट नहीं है, पैसा बहुत है, ठीक है, इतनी रिस्पेक्ट नहीं है। यूट्यूब में बहुत रिस्पेक्ट है और इससे ब्रांड बन जाता है। तो मुझे भी ब्रांड pavan agrawal बनाना है, क्योंकि एक बार ब्रांड pavan agrawal बन गया ना, और उसका इस्तेमाल करके मैं क्या करना है, मेरा पूरा का पूरा स्टार्टअप ग्रो करना है। तो स्टार्टअप ग्रो का इंजन क्या होगा, मेरा ब्रांडिंग होगी। तो अभी पूरा का पूरा क्या है, मेरा पर्सपेक्टिव क्या है, मेरे ब्रांड pavan agrawal इंप्रूव करना है। उसके लिए यूट्यूब बहुत बढ़िया हेल्प है।
इंस्टाग्राम साहब बहुत तेज़ी से मेरा ग्रो कर रहा है। वीडियो रिकॉर्ड करते टाइम हमारे समथिंग थर्टी फाइव थाउजेंड की वहाँ पर भी फैमिली हो गई है। बहुत तेज़ी से हमारा इंस्टाग्राम ग्रो कर रहा है, तो वो भी प्लीज़ अगर आपने फॉलो नहीं किया है करें। तो ये सब हम पूरा जो इकोसिस्टम बना रहे हैं, इससे मुझे अपना ब्रांड प्रमोट करना है। अच्छा, एक एसेट मैं बताना भूल गया, I am sorry, क्योंकि पेपर पर ही सारी चीज़ें मैं लकी थी, मैं मैं भूल जाता हूँ सारी चीज़ें, एबसेंट माइंडेड हूँ मैं, कि I also own a house Bhopal में, जो कि एटी लैक्स का है। अच्छा, जितने हमने आपको अभी एसेट्स बताए, कोई भी लोन नहीं है हमारे ऊपर, एक्सेप्ट जो हमारा यूके में घर है। यूके में भी जो घर है वो हम डाउन पेमेंट कर सकते थे क्योंकि हमारे पास इतना पैसा था, but what we realise is वहाँ पे इंटरेस्ट रेट बहुत ही कम है, ऑलमोस्ट जीरो के रेट पे आपको घर मिल जाता है, तो हमने लोन लेना ही वहाँ पर प्रेफर किया। इसके अलावा जो ऑडी भी मेरे भाई ने लिए, कोई लोन वगैरह नहीं है, पूरा हमने डाउन पेमेंट किया था। यहाँ पर जितने सारे हैं कोई लोन नहीं है, पूरा डाउन पेमेंट है, लोन लेने पर मैं विश्वास नहीं करता। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो thank you very much. इस वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.